इतिहास लिखने के लिए कलम नहीं होसलों की जरूरत होती है जो चीज आपको चैलेंज करती है वही चीज आपको चैंज भी करती है नसा मेहनत का करो ताकि आपको बिमारी भी सक्सेज वाली लगे दुनिया का सबसे पावरफुल मोटिवेशन है किसी खास के दुआरा किया गया रिजेक्शन दुनिया की हर चीज ठोकर लगने से कूर जाती है एक कामियाबी ही है जो ठोकर लगने के बाद आती है इस ट्रेगल से कभी डरना नहीं चाहिए क्योंकि ये भी एक कहानी है जो सक् सिर्ण और मतलता है कि फसल यूही नहीं उखती मेहनत के पसीने से प्र亞सों के बीजों को सीचना पड़ता है मुश्किलों का आना part of life है और उन में से हसकर बाहर आना art of life है अगर सकसेज़फल होने का जुनों सर पर है तो मुश्किलें आपको नहीं रोख सकती है सकसेज़ की सबसे खास बात यह की वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है अपने दर्द को अपना मोटिवेशन बना और फिर देख तुझे कौन रोकता है सकसिज फुल होने से यूँ जमीन पर बैट कर के हूँ आसमान देखता है खोल पंखों को ये जमाना उड़ान देखता है फेलियर के बाद जो नया चैप्टर होता है उसे ही सकसिज कहते हैं अगर आप फेलियर को अटेंशन नहीं दोगे तो आपको कभी भी सकसिज नहीं मिलेगी तुम्हारे लक्ष के अलावा जिस पर भी तुम्हारा ध्यान है वही तुम्हारा परमसत्रू है फिर से प्रयास करने से मत घवराना क्योंकि इस बार सुरुवात सुनने से नहीं अनुभाव से होगी लोग आपको नहीं आपके सकसिज और पैसे को रिस्पेक्ट देते हैं इसलिए अपने आपको निखरने से अपना सारा काइम लगा दो यह जरूरी नहीं कि हर लड़ाई जीती जाए लेकिन यह जरूरी है कि हार से कुछ सीखा जाए अगर आप ठक जाओ तो आराम करना सीखो समय के साथ बदल जाना बहुत जरूरी है क्योंकि समय बदलता सिखाता है किसमत भी बादसा उसी को बनाती है जो खुद कुछ करने का हुनर रखते हैं